नमस्कार साथियों, अभी मैं उपस्थित हूँ EPFO का जो अभी जस्ट एग्जाम हुआ है। प्रश्न पत्र संग ये जो मेरे पास प्रश्न आया है ये सी नंबर सेट है। इसमें देखेंगे अभी एक से लेकर बीस तक मैं करा चुका हूँ इंग्लिश मीडियम। अब उसके बाद टोटल जीएस पेपर और मैथमेटिक्स यहाँ मैं करा दूंगा। यदि किसी भी प्रश्न में डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। यदि एक दो चार प्रश्न में मैं जो छोड़ रहा हूँ उसमें यदि आपको उसका आंसर मालूम है तो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और आप अपना आंसर मिलाने के बाद मुझे बताएं कि कितना नंबर आपका आ रहा है। धन्यवाद। चलिए पहला प्रश्न देखेंगे, किस में दे रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा इक्कीस और पैंतीस के बीच की सभी अभाज्य संख्या का औसत होगा? तो यह आपका हो जाएगा अड़तीस, सी नंबर आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं बाईस नंबर प्रश्न पूछ रहा है, यदि ए और बी की चाल का अनुपात फाइव अनुपात सिक्स का अनुपात है और ये डेढ़ वन पॉइंट टू किलोमीटर की दौड़ लगाने में इसको इतना मीटर लगता है, तो इसका आंसर पूछेगा तो बी नंबर हो जाएगा एक सौ तीस। अगला प्रश्न तेईस में दे रहा है, ये आयु का अंतर पूछा जा रहा है तो ये पंद्रह वर्ष हो जाएगा, यानी कि आंसर बी। यदि आप ये भी मिला लिए हैं तो नेक्स्ट यहाँ जीएस से बढ़ाकर मिला सकते हैं, जीएस भी इसी में है, आपको मिलाना है तो मिला सकते हैं। चौबीस नंबर ये सेट मेरे पास सी आया है, ये एक प्रश्न दिया हुआ था रीजनिंग का, तो इसमें आपका हो जाएगा एन आंसर आ रहा है, यानी कि ए नंबर। टोटल इसमें एक सौ बीस प्रश्न है। पच्चीस नंबर का आंसर हो जाएगा केवल एक सही है, ये भी हम करा दिए हैं लेकिन एक साथ करा दे रहे हैं यदि किसी को दिक्कत होगा। नेक्स्ट प्रश्न है जीएस नंबर, शेष परीक्षण यानी ट्रायल बैलेंस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये आपका सी नंबर सही है। किसी भी प्रश्न में यदि आपको डाउट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर कीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है सत्ताईस नंबर में क्या कह रहा है, मशीनरी के संस्थापना के लिए प्रदत्त मजदूरी निम्नलिखित में से किस खाते में डाले जाते हैं? तो संस्थापन खाता यानी कि सी नंबर होगा। चालू देताएं कब दे जा दे होती है? तो एक वर्ष के भीतर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, क्या शेष परीक्षण यानी ट्रायल बैलेंस के नाम में जन ये इसका आंसर पूछा जा रहा है उनतीस नंबर, तो ये हाँ ये हो जाएगा सी नंबर इसका आंसर। नेक्स्ट प्रश्न तीस में कह रहा है, निम्नलिखित में से प्रथम बही कौन सी है जिसमें किसी व्यापारिक इकाई के लेन देन का दर्ज किया जाता है? तो ये बैलेंस शीट यानी कि तुलना पत्र। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है देखिए, आप टोटल आंसर मिला सकते हैं इनमें। रैयतवाड़ी के क्षेत्र में जो प्रथा रैयतवाड़ी चलती थी क्षेत्र में स्थिति के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो ये ए हो जाएगा, अधिकांश भूमि साहूकार व्यापारी और धनी भी किसानों के हाथ में था। चलिए वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने मुंबई में सोशल सर्विस लीग की स्थापना किया? तो ये आपका हो जाएगा सी नंबर, यानी कि एन एम जोशी, नारा, नारायण मल्हार जोशी हो जाएंगे, यानी कि सी नंबर इनका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न संख्या कह रहा है निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस पार्टी में अपरिवर्तनवादी समूह में शामिल नहीं थे? देखिए मोतीलाल नेहरू भी होगा और ये भी कुछ संभावना है, लेकिन हम मोतीलाल नेहरू ज़्यादातर है इसलिए इसको मारे हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या पैंतीस क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन में सदस्य में शामिल नहीं थे? तो ये डी हो जाएगा, बाकी ये तीनों शामिल थे। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे पैंतीस पैंतीस बीत गया, छत्तीस में क्या कर रहा है? निम्नलिखित में से कौन टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में बाएं हाथ के बल्लेबाज के विरुद्ध 200 विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बने? तो ये आपका रविंद्र अश्विन हो जाएगा, रविंद्रचंद्र अश्विन हो जाएगा, रविचंद्र अश्विन हो जाएगा, यानी कि डी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सैंतीस नंबर में क्या कह रहा है? लोकसभा में निम्नलिखित अध्यक्ष में से कौन ऐसे के रूप में अपने निर्वाचन के बाद औपचारिक रूप से राजनीतिक दल से अलग हो गए? तो नीलम संजीव रेड्डी, यानी कि सी नंबर प्रश्न का उत्तर होगा। चलिए किसी भी प्रश्न में यदि आपको डाउट लगेगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, यूनेस्को वर्ष 2020 से 21, वर्ष 2020 से 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस के रूप में मना रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस मनाने के संबंधित विचार की पहल निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने किया? तो देखिए इसमें बांग्लादेश और भारत पर संदेह था, तो ये बांग्लादेश कुछ परसेंट लग रहा है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या उनचालीस क्या कर रहा है? हाल ही में डॉक्टर ये महिला जो बनी है डब्ल्यू एच ओ के संगठन के पहले महिला महानिर्देशक, तो ये नाइजीरिया की है, नाइजीरिया की। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, कालादान मल्टी मॉडल परागमन परिवहन परियोजना निम्नलिखित, ये म्यांमार हो जाएगा, यानी कि बी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या बोल रहा है इकतालीस नंबर में मैथमेटिक्स का एक और सौ के बीच में कितनी संख्या है जो इस प्रकार है कि तीन आएगी लेकिन वह तीन से विभाजित नहीं होगी, तो बारह संख्या हो जाएगा, यानी कि बी नंबर। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर में, जब चौहत्तर का पावर सौ को उन्नीस से नौ से विभाजित किया जाता है तब निम्नलिखित में से क्या होगा? तो दो शेष बचेगा, यानी कि ए नंबर हो जाएगा। तैंतालीस में दे रहा है root three minus root two, इसके व्युत्क्रम तो रूट टू हो जाएगा, यानी कि बी नंबर इसका आंसर होगा। नेक्स्ट दे रहा है इसका आंसर मान लीजिए आप मिला लीजिएगा, जो भी सेट होगा चौवालीस का आंसर होगा आपका ए नंबर बीस आ रहा है। चलिए पैंतालीस नंबर प्रश्न देखते हैं। पैंतालीस नंबर में क्या कह रहा है, ये भी एक प्रश्न दिया हुआ है, मैथ का है। मान लीजिए अभाज्य संख्या इसमें वर्ग को बताना है तो केवल एक सही है, आप एक मार लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, द्विअंकन पद्धति के पूछा जा रहा है तो ये आपका ए होगा, बहुत लोग बी मारे हैं लेकिन ए होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न है कंप्यूटर के पूछ रहा है, असंधारित निविष्ट आंकड़ों यानी इनपुट डेटा को उपयोग के सूचना में परिवर्तन करने के लिए सभी कंप्यूटर द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी मूलभूत प्रचलन निष्पादित नहीं की जाती है? तो स्विच होगा, यानी कि सी नंबर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न, ये भी कंप्यूटर, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी अत्यधिक तीव्रगामी और सीपीयू एवं मुख्य मेमोरी के बीच में उच्च बफर के रूप में काम करती है? तो ये डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है उनचास नंबर, ये टोटल 120 प्रश्न का हम सोल्यूशन देंगे, उसमें कुछ प्रश्न कम है जिसको आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। चूँकि समय का अभाव है इसलिए मैं सोचा कि तुरंत डाल दूं, आप लोग मिला लें। बहुत लोगों को परेशानी होती है कि मेरा कितना नंबर आएगा, इसलिए हम डाल रहे हैं। जो बचा है उसको एक दो घंटे बाद मैं क्लियर कर दूंगा। निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो ये सी हो जाएगा, फेडोरा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से पूछ रहा है एक जी बी बराबर कितना? तो दस सौ चौबीस एम बी होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 1915 में अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी सबसे पहले कहाँ पर व्यापक जन समुदाय को संबोधित किए? तो बनारस हो जाएगा, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से पूछा जा रहा है गांधी एज महात्मा के लेखक कौन है? तो लुइस फिशर हो जाएगा, यानी कि सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न कह रहा है भारत की स्वतंत्रता के समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय के कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी हो जाएगा। चलिए तिरपन के बाद देखते हैं, सभी प्रश्न मिला लेंगे। टोटल एक से लेकर डाल दिया गया है, एक से लेकर बीस तक का अलग वीडियो है, बाकी सबका अलग है। वर्ष 1933 के दौरान बिहार में गया जिले में प्रभावशाली किसान सभा आंदोलन के नेतृत्व किसने किया? तो ये आपका सी हो जाएगा, शीतल शाह। नेक्स्ट प्रश्न है, पीरपुर रिपोर्ट किसने प्रस्तुत किया? तो ये आपका हो जाएगा मुस्लिम लीग 1938 में। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो एनजीटी का गठन 2010 में हुआ, ये सत्य है। इसका मुख्य उद्देश्य पर्यावरण एवं वनों तथा अन्य प्रकृति, ये भी सही है। देखिए थोड़ा सा ध्यान देंगे, ये दोनों में लग रहा है या तो ये ले लेगा या ये लेगा, अब इसके ऊपर है कौन सा आंसर ले रहा है, लेकिन नरसैंगिक नहीं होना चाहिए, आंसर डी ये सी होगा। <clears throat> चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकलन समिति के अंठावन नंबर देख रहे हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वर्ष 2021-22 में भारत की वास्तविक जीडीपी में वृद्धि निम्नलिखित में से कितनी रहेगी? वास्तविक पूछा जाएगा, ठीक है, तो ये आपका ग्यारह हो जाएगा। यदि ये सांकेतिक पूछा जाता तो पंद्रह पॉइंट ये दोनों, लेकिन ग्यारह आपका सही है, इसमें वास्तविक पूछा जा रहा है। नेक्स्ट है, नीति आयोग का फुल फॉर्म पूछा गया था तो national institute national institute for transforming India, national institute for transforming India. Next है साठ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नमामि गंगे का कार्यक्रम सही वर्णन नहीं है? तो ये जल शक्ति मंत्रालय सही है, इसमें मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश ये नहीं, इसमें जम्मू कश्मीर भी है, सब राज्य है, इसलिए बाकी ये सब सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या क्या है? प्रश्न संख्या आपसे दे रहा है इकसठ नंबर। किसी भी प्रश्न में यदि डाउट आपको लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, जो प्रश्न मैं छोड़ूंगा उसको आंसर आप लोग यदि जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। उपदान संदायन अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अधीन कर्मचारियों को देय उपदान अधिकतम राशि कितनी? तो ये पाँच लाख है।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी वयस्क के एक सप्ताह में कितना का अधिकतम संख्या में कितनी घंटे होगी? तो यह अड़तालीस घंटा होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या तिरसठ में कह रहा है वह अधिकतम अवधि क्या है जिसमें समुचित सरकार न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 के अधीन मजदूरी की न्यूनतम दरों की समीक्षा करेगा, उसमें संशोधित करेगा। तो ये आपका पाँच वर्ष होगा, अधिकतम पाँच वर्ष के अंदर करना पड़ेगा।